Welcome to Zero Se Genius Tak। ये क्यू टेस्ट स्पेशल है क्योंकि इस क्यू टेस्ट में gk के टॉप 20 सवाल आपसे पूछेंगे और उसके जवाब भी बताएंगे। सवाल सभी आपको अवश्य देखना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, सर्वाधिक उपग्रह किस ग्रह के हैं? ये कल के वीडियो के लास्ट क्वेश्चन है और आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पाँच सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है option number B Shani. Question number two, Periyar परियोजना किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नो डाउट। राइट आंसर है option number D Kerala. Question number तीन, किसके द्वारा भारत के संविधान को अंगीकार किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी संविधान सभा के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत किस संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष देश है? राइट आंसर आपने क्या दिया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। कोई भी धर्म देश धर्म नहीं है, धर्म निजी मामला समझा जाता है। देश धर्म या जाति के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकता, यानी कि उपयुक्त सभी मामले में हमारा देश धर्मनिरपेक्ष है। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत के राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसको सौंपते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उपराष्ट्रपति को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इनमें से कौन प्रत्यक्ष कर है?
सवाल इंपॉर्टेंट है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मृत्यु कर और मतदान कर जो है वे प्रत्यक्ष कर है, बाकी सब अप्रत्यक्ष कर है। यहाँ से एक सवाल पूछता है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, आप अपने बुक में भी स्टडी कर लीजिएगा प्रत्यक्ष कर क्या होता है और अप्रत्यक्ष कर क्या होता है। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। क्वेश्चन नंबर सात, भारत का कौन सा बांध विश्व का सबसे बड़ा बांध माना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हीराकुंड बांध। क्वेश्चन नंबर एट, भारत का निम्नांकित में से कौन सा राज्य बॉक्साइट का मुख्य उत्पादक है? सवाल इंपॉर्टेंट है, नो डाउट। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, गुजरात, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, ये सभी। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का निम्नांकित में से कौन सा राज्य अभ्रक का मुख्य उत्पादक है? राइट आंसर है option number B, Andhra Pradesh. Question number ten, Nehru trophy संबंधित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हॉकी से। क्वेश्चन नंबर इलेवन, दिल्ली की गद्दी पर राज करने वाली प्रथम महिला शासिका कौन है? 1236 में राज करा था। राइट आंसर है option number B, Razia Sultan. Question number बारह, राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधि होता है? सवाल इस साल के लिए इंपॉर्टेंट है।
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति का। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक चंदन के वृक्ष पाए जाते हैं? राइट आंसर है option number D, Karnataka. Question number चौदह, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से शपथ कौन दिलवाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत के मुख्य न्यायाधीश। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 545। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में दर्ज नहीं है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नो डाउट, पॉलिटी का सवाल है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सुरक्षा। राज्य सूची में सुरक्षा दर्ज नहीं है। कृषि, जल, सिंचाई आपको राज्य सूची में मिलता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, राष्ट्रपति को राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। भारत के इतने बड़े पद को भी हटाया जा सकता है, तो बाकी पद क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, महाभियोग द्वारा राष्ट्रपति जी महोदय को भी हटाया जा सकता है। ओके, राइट आंसर है option number D. Question number अठारह, लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता निम्नलिखित में से कौन करता है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा का अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, लाल रंग नीले रंग से किस बात में भिन्न होता है? लाल रंग नीले रंग से किस बात में भिन्न होता है? क्वेश्चन क्लियर है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी में। ओके, क्वेश्चन नंबर 20, गांधी जी ने किस आंदोलन को चौरी चौरा कांड के बाद वापस ले लिया था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, असहयोग आंदोलन। क्वेश्चन फॉर यू, आपके लिए एक सवाल है, मसालों का बगीचा के उपनाम से प्रसिद्ध राज्य है। यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप लिखिए क्यू फॉर यू और इसका राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, कर दिए हैं तो धन्यवाद। और यदि आपने आज कोई भी वीडियो शेयर नहीं करे हैं तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। और और भी वीडियो आपको देखना है तो यहाँ आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। आप जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप coaching, school, tuition, self study जो करते हैं कीजिए, उसके साथ में हमारे जो डेली अपलोड होते हैं वीडियो उसे ज़रूर देख लीजिए, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट होगा। ओके, और जो शेयर करते हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरा भी काम कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। जो करेंगे उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।